नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए class six science chapter three और जिसका नाम है तंतु से लेके वस्त्र तक, इसके नोट्स के बारे में बात करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं क्लास सिक्स के science chapter 3 के बारे में। ये बहुत ही छोटा नोट्स है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे बड़े ही ध्यान से पढ़िएगा। सबसे पहला जो पॉइंट है इसमें वो हमारा कहता है जंतुओं से प्राप्त किया जाने वाला जो रेशा होता है, जो रेशा हम जंतुओं से प्राप्त करते हैं, एनिमल से प्राप्त करते हैं, उसे हम जांतव रेशा कहते हैं। जांतव रेशा आपको समझ में आ गया होगा कि जांतव रेशे वो रेशे होते हैं जिन्हें जंतु से प्राप्त किया जाता है। जंतु से प्राप्त किया जाने वाला रेशा जो है वो जांतव रेशा कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है ऊन के रेशे फाइबर, मतलब ऊन जो रेशे होते हैं वो भेड़ अथवा याक के बालों से प्राप्त किए जाते हैं। याक भी एक प्रकार का जानवर है और भेड़ के बारे में तो आपको पता ही होगा, सीप जिसको इंग्लिश में कहते हैं। तो ये दो ऐसे जानवर हैं जिनके बाल से ऊन प्राप्त होता है। जबकि रेशम के जो होते हैं फाइबर, जो रेशम के कपड़े आपने सुना होगा ना, रेशम के कपड़े, रेशम का दुपट्टा या सिल्क के कपड़े, ये सब एक ही है। तो रेशम के जो फाइबर होते हैं, जो कपड़े होते हैं, वो रेशम के कीट कोकून से प्राप्त होता है। रेशम कीड़े से प्राप्त होता है, कीट से प्राप्त होता है। लेकिन अगर ऊन की बात कर ले तो ये भेड़ या फिर याक जैसे जानवर से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न हमारा कहता है भेड़, बकरी, याक और कुछ अन्य जंतुओं से ऊन प्राप्त की जाती है। अभी मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया था ऊन जो होता है वो किससे प्राप्त होता है, भेड़ से प्राप्त होता है या फिर याक से प्राप्त होता है। यही यहाँ पे भी बताया गया है, जो भेड़ है, बकरी है, याक है या कुछ अन्य जंतुएं और भी है जिनसे क्या प्राप्त होता है, ऊन प्राप्त होता है। ऊन प्रदान करने वाले इन जंतुओं के शरीर बालों से ढके होते हैं। याद रखिएगा, जो भी जंतु से हमें ऊन प्राप्त होता है, जिन जंतुओं से हमें ऊन की प्राप्ति होती है, ऊन का क्या काम है तो आपको पता है कि ठंड के समय में जो ऊनी कपड़े हम पहनते हैं जिससे हमारा शरीर गर्म रहता है, तो वो तो हमारे लिए कितना फायदेमंद है। अगर ऊनी कपड़े नहीं होंगे तो हमें ठंड लग सकती है, हम, हम ठंड लगने के कारण हमारे साथ बीमारी भी हो सकता है, मृत्यु भी हो जाती है इंसानों की। तो समझिएगा कि जिन जंतुओं से हमें ऊन प्राप्त होता है, ऊन की प्राप्ति होती है, उनके शरीर पे ना जो बाल होता है उस बाल से उनका शरीर पूरा ढका हुआ होता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है बालों के बीच अधिक मात्रा में वायु आसानी से भर जाती है। बालों के बीच में मतलब जो हमारे पास ऊन हो, हो गया या फिर किसी अन्य प्रकार की चीजें हो गई, इसके बीच में जो जगह होती है ना, उसमें जो वायु है मतलब कि जो हवा है वो आसानी से भर जाती है।
ये वायु उष्मा के कुचालक होते हैं। अतः फिर क्या होता है, उष्मा के कुचालक होने के कारण बाल इन जंतुओं को गर्म रखता है। ये बड़े बड़े जो बाल होते हैं जिससे हमें ऊन प्राप्त होता है, चाहे भेड़ हो जाए या फिर और जंतु हो गया जिससे ऊन प्राप्त होता है, ये यही जो हवा इनके बालों के बीच में फंस के रह जाता है, इसी से इनका शरीर गर्म होता है और इन रोएदार रेशों की प्राप्ति की जाती है। अगला पॉइंट हमारा कहता है, भेड़ की रोएदार त्वचा दो प्रकार के रेशे के होते हैं। भेड़ जो होता है जिससे हमें ऊन की प्राप्ति होती है, उनका जो स्किन होता है, जो त्वचा होता है, वो दो प्रकार के रेशे उसमें पाए जाते हैं। पहला तो होता है दाढ़ी के रूखे बाल, जो दाढ़ी के आसपास जो बाल होते हैं वो रूखे बाल होते हैं, और त्वचा के निकट जो होते हैं वो तंतु रूपी मुलायम बाल होते हैं, जो त्वचा के ऊपर होता है। दाढ़ी को छोड़ के जो अन्य शरीर का अंग है उसके ऊपर जो बाल होते हैं वो मुलायम होते हैं, लेकिन जो दाढ़ी के बाल होते हैं वो बहुत ही हार्ड होते हैं। आप अपने पापा या चाचा को ट्राई करना, क्योंकि अभी तो आपके दाढ़ी आए नहीं। अगर आप अपने पापा चाचा के बाल को छू के देखोगे तो बहुत मुलायम होते हैं, लेकिन वही अगर दाढ़ी छू के देखोगे तो वो हार्ड होता है। दाढ़ी के बाल जो होते हैं वो हार्ड होता है। तो यही कुछ भेड़ के साथ भी है, उसके जो दाढ़ी के पास का जो ऊन होता है या फिर रुआ जो होता है वो हार्ड होता है, लेकिन और बॉडी के ऊपर जो बाल होते हैं वो बहुत ही मुलायम होते हैं। अगला पॉइंट हमारा कहता है भेड़ों की कुछ नस्लों में केवल तंतु रूपी मुलायम बाल ही होते हैं। मतलब भेड़ों के जो अलग अलग नस्ल हैं, अलग अलग प्रजाति हैं, उसमें ना कुछ बिल्कुल ही मुलायम बाल होते हैं। इनके जनकों का विशेष रूप से ऐसी भेड़ों को जन्म देने के लिए चयन किया जाता है जिनके शरीर पर सिर्फ मुलायम बाल होते हैं। इनके साथ शोध किया जाता है, एक्सपेरिमेंट किया जाता है और ऐसे भेड़ का निर्माण किया जाता है, ऐसे भेड़ को पैदा किया जाता है जिनके शरीर के ऊपर केवल और केवल मुलायम बाल हो। क्योंकि अगर रूखे बाल होंगे, हार्ड बाल होंगे, कड़ा बाल होगा तो उसका तो कोई उपयोग है नहीं, वो तो हमारे किसी काम का नहीं है। अगर मान लो उसको हम अपने लिए अगर कोई एक प्रकार का स्वेटर ही बना लेते हैं ठंड में पहनने के लिए तो, तो चुभेगा हमारे शरीर में। लेकिन मुलायम जो होते हैं बाल, उनके जो कपड़े बनते हैं या स्वेटर बनते हैं वो हमारे शरीर के लिए काफी मुलायम लगते हैं। तो फिर क्या हुआ, शोध के माध्यम से ऐसे भेड़ों को पैदा किया जाने लगा जिनके पूरे शरीर पे सिर्फ और सिर्फ मुलायम बाल ही उत्पन्न। अगला हमारा पॉइंट कहता है तंतु रूपी मुलायम बाल जैसे गुणयुक्त भेड़ उत्पन्न करने के लिए जनकों के चयन की यह प्रक्रिया वर्णात्मक प्रजनन कहलाती है। ऐसे भेड़ को पैदा करना या फिर ऐसे भेड़ को तैयार करना जिनके शरीर के ऊपर सिर्फ और सिर्फ मुलायम बाल हो, हार्ड बाल हो ही नहीं, कड़ा बाल हो ही नहीं, उनके दाढ़ी के पास भी मुलायम बाल हो, ऐसी भेड़ को पैदा करने की प्रक्रिया को वर्णात्मक प्रजनन के नाम से जानते हैं। अगला पॉइंट हमारा कहता है याक की जो ऊन होती है, याक भी तो एक प्रकार का जानवर है, मैंने अभी अभी आपको बताया है, वो तिब्बत और लद्दाख में प्रचलित है। हमारे भारत का ही ये हिस्सा है तिब्बत और लद्दाख। हालांकि तिब्बत के ऊपर वर्तमान में चीन का हुकूमत चलता है, चीन ने जबरदस्ती से हथियार रखा है, लेकिन लद्दाख हमारे भारत का हिस्सा है। तो इन दोनों जगहों पे याक का ऊन जो है वो बहुत ही प्रचलित है, बहुत ज्यादा मिलता भी है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है बकरी के बालों से भी ऊन प्राप्त किया जाता है। याद रखिएगा, गोट जो होता है, गोट, गोट मीन्स बकरी, बकरी के बालों से भी, रोए से भी हमारे पास ऊन की प्राप्ति होती है। अंगोरा ऊन को अंगोरा नस्ल की बकरियों से प्राप्त किया जाता है। अब हो सकता है कि आपने ऐसे बकरियों को नहीं देखा होगा जिनके बाल लंबे लंबे होते हैं, लेकिन एक अंगोरा नस्ल का बकरी है, मतलब गोट है, जिसके बाल लंबे लंबे होते हैं और उसके बाल से भी ऊन की प्राप्ति की जाती है। और ये बाल वाले जो बकरी है जिसे हम अंगोरा कहते हैं, ये हमारे बिहार वहार में नहीं पाया जाता। ये कहाँ पाया जाता है? ये जम्मू कश्मीर के पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। अब इसको देखने के लिए तो हमें जम्मू कश्मीर जाना पड़ेगा ऐसे बकरियों को देखने के लिए। अब बकरी देखने के लिए जम्मू कश्मीर कौन जाएगा? तो मैं ऐसे आपको बता दे रहा हूँ कि अंगोरा नाम के एक बकरी है जिसके शरीर के ऊपर बड़े बड़े बाल होते हैं। हाँ, आपके लिए मैं ये कर सकता हूँ, जब मैं ये वीडियो एडिट करूंगा तो इसके ऊपर अंगोरा के जो नस्ल का बकरी होगा ना, उसका फोटो लगा दूंगा या वीडियो लगा दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। अगला पॉइंट हमारा कहता है कश्मीरी बकरी की त्वचा के निकट जो है वो मुलायम बाल होते हैं, जिसे हम फर भी कहते हैं। याद रखिएगा, मुलायम बाल जो होता है उसी को हम क्या कहते हैं? फर भी कहते हैं। इससे बेहतरीन शॉलें बनाई जाती है। मम्मी को, पापा को, चाचा को, ताऊ को आपने देखा होगा कि एक शॉल डालते हैं कपड़ों के ऊपर, डालते हैं ना ठंड के महीने में, गर्मी में नहीं डालता कोई शॉल, ये याद रखिएगा। ठंड के महीने में मैं भी एक शॉल डालता हूँ, आप लोगों ने देखा होगा। तो शॉल जो डालते हैं ये इन्हीं बकरियों के मुलायम त्वचा से या फर से बनाया जाता है और बहुत ही बेहतरीन होता है। और इसे हम क्या कहते हैं? पश्मीना शॉल कहते हैं। हाँ, हालांकि मेरे पास पश्मीना शॉल नहीं है, मेरे पास नॉर्मल शॉल है, लेकिन पश्मीना शॉल जो होता है वो बहुत ही महंगा मिलता है। ऐसे मतलब नॉर्मली हम लोगों के रेंज के आदमी के लिए नहीं है, हम इतना महंगा शॉल के कैसे खरीदेंगे या फिर क्यों खरीदेंगे। तो इन कश्मीरी जो बकरी के त्वचा से जो शॉल बनाई जाती है ऊन के माध्यम से, उसे हम पश्मीना शॉल भी कहते हैं। अगला पॉइंट इसी में हमारा कहता है दक्षिण अमेरिका में पाए जाने वाला लामा और एल्पेका से भी ऊन प्राप्त किया जाता है। ये भी दो प्रकार के जानवर हैं, जंतु हैं, जो कहाँ पाए जाते हैं? अमेरिका में पाए जाते हैं। कौन कौन सा जानवर है? पहले का नाम तो है लामा और दूसरे का नाम है अल्पेका। इससे भी क्या प्राप्त होता है? ऊन प्राप्त होता है, ऊनी कपड़े बनाए जाते हैं।
अगला पॉइंट हमारा कहता है, जब पाली गई भेड़ के शरीर पर बाल की घनी वृद्धि होती है, मतलब जिस भेड़ को हम पालते हैं और उनको पालने के बाद उनके शरीर से उनको क्यों पाला जाता है? भेड़ को पाला ही जाता है दो कामों के लिए, एक ऊन के लिए और दूसरा मीट के लिए। कुछ लोग भेड़ को खाते भी हैं और उससे ऊन की भी प्राप्ति होती है। तो जब पाल, जिस भेड़ को हम पाल रहे हो उनके शरीर पे बाल जब बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं तो उनसे ऊन प्राप्त करने के लिए उन बालों को क्या किया जाता है, काट लिया जाता है। मशीनों के माध्यम से उन बालों को काट लिया जाता है, जिससे फिर क्या होता है, उनकी प्राप्ति होती है। भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ शरीर से उतार लिया जाता है। भेड़ के बालों को उसके त्वचा को नहीं छीला जाता, उसके चमड़े को नहीं छीला जाता, चमड़े के ऊपर से थोड़ा उसके सारे बाल को काट लिया जाता है। जैसे इंसानों को ही ले लो, अब इंसान के अगर बाल बढ़ रहे हैं, बाल अगर बहुत बड़े बड़े हो गए और अगर हम नाई के पास जाएंगे तो वो क्या करेगा, हमारा गला काट देगा? गला तो नहीं काटेगा ना, या ऐसा तो नहीं है चाकू लेके हमारा बाल ही पूरा कपाल उपार छीन देगा, सर ही फाड़ देगा, ऐसा तो नहीं करता। वो कैंची से या मशीन से चमड़ी के ऊपर से बाल काटता है, यही करता है ना। ऐसा ही कुछ भेड़ के साथ भी होता है उसके ऊन निकालने के समय, और इसी प्रक्रिया को हम ऊन की कटाई भी कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, भेड़ से त्वचा सहित उतारे गए बालों को टंकियां में डालकर अच्छी तरह धोया जाता है। भेड़ से जब बाल को उतारा जाता है तो उन बालों को धोया जाता है। और इंसानों में क्या होता है कि जब बाल काट के हम आते हैं तो हम खुद अपने आप को धोते हैं, और वहां पे क्या होता है कि भेड़ को छोड़ के उनके बालों को धोया जाता है। तो ये होता है, और इससे उसकी क्या होती है, चिकनाई, धूल, गर्त निकल जाता है, जो उसके अंदर गंदगी रहता है, क्योंकि जानवर तो जानवर ही होता है, उसे क्या पता है कि बड़े साफ सुथरा होकर बैठना है, डेली नहाना है, शैम्पू करना है, साबुन लगाना है। ऐसा तो जानवर नहीं करता है ना, वो तो कहीं भी गंदगी में बैठ जाएगा, धूल में बैठ जाएगा, पेड़ों से टकराता रहेगा। तो इसलिए क्या करते हैं, जब उसके बाल काट के उतारते हैं तो उसको अच्छी तरह से क्या करते हैं, धोते हैं, जिससे क्या होता है उसके अंदर की धूल गंदगी जो है वो सब निकल जाती है और वो चिकना हो जाता है। और इस प्रक्रिया को आप अभिमार्जन कहते हैं। इस तरह से देखा आपने class 6 science chapter 3 notes यहाँ पे समाप्त हो गया और इस चैप्टर का नाम था तंतु से वस्त्र तक। आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।